पांडे गायत्री बुलेटिन में साथ है, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर आपको दिल्ली से बता दें, जहां बेबी केयर सेंटर मामले में बड़ी कार्रवाई की गई है। दरअसल जो केयर सेंटर का मालिक है उसके खिलाफ एक्शन लिया गया है, उसके खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई है। दिल्ली से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां बेबी केयर सेंटर मामले में बड़ा एक्शन हुआ है और ये कार्रवाई केयर सेंटर मालिक के खिलाफ की गई है। फायर डिपार्टमेंट की एनओसी पर भी कार्रवाई की बात कही जा रही है। बेबी केयर सेंटर में दिल्ली की आग लगी, जिसके बाद अब मालिक पर भी, जो बेबी केयर सेंटर का मालिक है उस पर कार्रवाई की तैयारी की जा रही है, उससे भी पूरे मामले में पूछताछ की जा रही है। साथ ही फायर डिपार्टमेंट की एनओसी पर भी उसकी भी जांच की जा रही है, उसके बारे में भी जानकारी हासिल की जा रही है। दिल्ली में यह हादसा हुआ जहां बेबी केयर सेंटर में आग लगी और उसके बाद अब बेबी केयर सेंटर के मालिक पर एक्शन की तैयारी है, उस पर एक्शन लिया जा रहा है और फायर डिपार्टमेंट ने जो एनओसी दिया था उसकी भी जांच की जा रही है।
और इसी से जुड़ी एक और बड़ी खबर आपको बता दें, और बड़ी खबर यह है कि जो परिजन है नवजात बच्चों के, वो विवेक विहार थाने पहुंच गए हैं और अपना आक्रोश जाहिर किया। उनकी सीधी सी मांग यह है कि जो लोग भी दोषी हैं, जो लोग भी जिम्मेदार हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली बेबी केयर सेंटर में हादसे पर जहां एक तरफ एक्शन लिया जा रहा है, लेकिन नवजात के जो परिजन है वो खासे आक्रोशित है। और ये बताया जा रहा है कि विवेक विहार थाने में पहुंचकर परिजनों ने आक्रोश जाहिर किया, जिम्मेदारों पर सख्त कार्रवाई की मांग उठाई है। ये कहा है कि जो लोग भी इस पूरे मामले में जिम्मेदार हैं उन पर सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए। हालांकि आपको बता दें, हॉस्पिटल के मालिक नवीन के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। ये भी जानकारी मिल रही है कि धारा 336, 304A और 34 में एफआईआर दर्ज हुई है। फायर डिपार्टमेंट की एनओसी की भी जांच होगी कि आखिरकार क्या कहीं कोई लापरवाही थी और अगर कहीं कोई लूप होल था तो आखिरकार एनओसी कैसे दे दी गई, यह भी एक बड़ा सवाल बना हुआ है और इसीलिए एनओसी की भी जांच पड़ताल की जाएगी। हादसे के बाद अस्पताल मालिक फिलहाल फरार बताया जा रहा है, लेकिन विवेक विहार थाने में परिजनों की तरफ से अपना आक्रोश जाहिर किया गया। नाराज परिजनों ने जिम्मेदारों पर सख्त कार्रवाई की मांग की।
और इस बेबी केयर सेंटर में 17 दिन की नवजात रूही भर्ती थी। अब उसके परिजन उसकी तलाश में अस्पताल, बेबी केयर सेंटर और पुलिस थाने के चक्कर लगा रहे हैं। सुनिए क्या कहना है उनका।
कुछ फैमिली मौजूद।